पर नजम सेथी जो है उनके लोगोंने जेशाह से कांटाक्ट भी किया और जेशाह ने कांटाक्ट भी निंग किया रिप्लाय भी निंक यूँल की इंसल्ट से भी मुतरादफि जए शाह क्यों तो वह वहां पर अमिश्यासाम का बेटा है जहिन दोस्तों मोडीडेस में आपका सौगत है दोस्तों आज पाक मीडिया बात करें कैसे पीसीबी के जो ने चेयर्मेन है नजम सेटी क्योंकि आपको याध होगा कैसे जमी जास है जो पूर्बर चेयर्मेंट है उन्हें 17 बंडियों नहीं मिलके राट के धाई बजए धक्के मार के PCB से निकाल दिया था तो आब nagim city आया है तो nagim city रो रहा है कि मैढ जैसा को message करता हो email करता हो call को यह मेरा phone भी नहीं उठाटे email भी नहीं खुलते मेसेज़ में नहीं देखते चैसा इस से पाकिस्टान का इंसल्ट करार है और नजमषी इस पर भी रो रहे जैसाने kapka का स्केडूल निकाल दिया पर पकिस्टान को तो एक बार भी नहीं पूछा तो जैसे जोना धोना करते थे तो आप नजम सेटी भी आकर भाट पे जोना धोना उन्हें शुरू कर दिया तो दोस्तों यह वीडियो बहुत ही मिज़दार है तो इसा पूरा सेरो दिखेगा तो चलिए और इंतसार नगर के वीडियो दिखते ह कि आप यह मल्क शोर्प की अन्सल्ट से भी मुतरादफ हा कि आपको लोग प्रफेशनल कॉंसिजर करेंगे अगर आप की मैच हार के आते हैं थर्ड क्लास क्रिकट के लेंगे लोग केंगे यार इनकी तो टीम थर्ड क्लास है इनके मुल्क में क्या जाना है बीजेपी की सोच जो महासमाई सोच है वो तो यही है कि पाक्तान को कहीं भी आगे ना बढ़ने दो कहीं भी उनका जाल ना दलने दो तो यह उनकी पालिजी है जिसमें वो चल रहे है मुझे बलके जो यह समझ नहीं आई कि जब यह इवेंट पाक्तान को देने का कैसला हुआ था उस लगी दो साल मुझूद था बलके जाइस सदारत भी उनके पास थी कुछ की कैसे हो गया अब बैटे बैटे आपने एक्दाम इसना बड़ा यू टर्म लेके ये इलान दाग दिया है क्योंके सेक्यूरिज की के महामजा चीज़ नहीं है तो इसलिए हमारी तीम खत्रा मैसूल जाती है नजम सेटी हैं जो कि आज करेंव के पाकशसान की क्रिकेट को देख रहे हैं जब से जो क्या नामान कर, रमीज राजर साब हटें हैं और उन्होंने का जी कि इन्होंने जेशाह साथ ने यूनिलेटरली जो है वो इशिन क्रिकेट कॉंसल का स्ट्रक्चर और केलेंडर जारी कर दिया है और हमें पूछा ही नहीं है सेटी साहब ने बड़ी कॉंप्लेंड की का यार यह क्या बात ही कि आपका दिल तो यह करता है कि हम इंडिया में आके खेल ले अब तो नजम सेटी उसकी भी कॉंप्लेंड कॉंटीनिसली कर रहे है कि भाई जे शा जो है क्रिकेट ना खेलना एक और चीज़ है लेकिन वन चुट हवा कर्टसी तो रिप्लाए रिप्लाए की कर्टसी तो होनी चाहिए कि आप अगर आपका एक जो है वो कॉंटर पार्ट है दूसरे मुलक है और वो आपसे मिलना चाह रहा है आप दभाई में है और क्योंकि वुजाद आप मैने महामलात में दभाई में लाते हैं आइस जी वेगारा के आफिसेज की शाहिद उतर है तो वो सेटी साब कह रहे है मैंने आना है तो भई तो मैं आपसे मिल लूँगा लेकिन वो कहने है वो तो हमारी एमेल का जवाब भी नहीं दे रहे तो यह जो चीजे हैं तो इट सोज के डबी सीजी आई जो है और आट कंप्लीटली वोकिंग जो है वो अन्देरों तो बी सी सी आई इस लुकिंग दा प्राइमिस्ट्र मोधी की गौर्मन को भी देख रहे हैं और उनसे जो इंस्ट्रक्शन उनको बिली हुई है या मैत शाथ साब ने दी होंगी दी ही नँखेच करो कोई ज़ुरूरत नहीं हमें जाने की आने कीया हमारा इंसे कोई लेना देना नहीं है और ये चीजे अब जारी बात है года है पाकस्तान को इस चीज की वड़ी तकलीफ हो रही है कि जिसें ये कहते हैं ना ना के की ये सारा रोन कुलेंडर नगरे स्टी साब कि अगर में बात करो थे करना चाहिए है queue teem से करना एक भाई थे डिया को कि पत्स्राने कि पता है कि पता है कि तज दोसरे के मूल को मतब अब अछढ़ाईगा का जब लेकिन अजर मैं अपनी तरफ से मेरे हाथ में कोई पावर आ जाती है और मैं कोशिच भी करना चाहूँ मैं बड़ बड़ा क्रिकट का तो मैं जाओंगा और वोलूँगा यार देखो यार मेरी मुल्क में भी लोग है वो छुक्ति हो होती हो है और मेरे आदा छोशिचे पावर कोरों तो कोशिच करना जो बैद करें तो कोछीच करके देखते हैं यह महां भी सब्सक्राद कर कोणी करने ही जो हो धुष भुत आफ कोको कड़ जो गोली किन कोई जो ने सेटी बताते कि नीट्रल वेन्यू लेकिन सेटी ने बात कर दी कि जब वो वक्त आएगा वेंगे टाइम विल कम विल क्रॉस दपरे और सेटी साथ को आई होब कि कोई टायलोगों का सेट अप हो सके जेशा के साथ कि अब बहुत सारी लोग जेशा को भी पुछ करेंगे स्टे जैसा ने इसका जवाब दिया है जैसाने कहा है कि 11 डिसमबर को एसे कप ने PCP को इमेल किया था स्केडियूल के लिए बाचित करने के लिए पर PCP से कोई जवाब नहीं आया तो इसलिए PCP का जो पॉइंट ओ व्यू है या PCP से बिना पूछे Asia Cup का schedule कर दिया गया तो 11 December को तो रमीज जाजा PCP के चेर्मेंट है तो नजम सेटी को बिना जाने ऐसी चीज़े नहीं बोलनी चाहिए नजम सेटी को पहले रमीज जाजा से पूछना चाहिए कि 11 December को जब Asia Cup ने message किया था या email किया था तो रमीज जाजा क्या कर रहत है रमीज जाजा ने उसका जबाब क्यों नहीं दिया तो इसलिए पाकिस्तान से बिना पूछे Asia Cup का schedule कर दिया गया क्योंकि Asia Cup थोड़ी पाकिस्तान के लिए तीन महीने वेट करेगा पाकिस्तान को कब टाइम मिलेगा तो इमेल देखेगा तो सोचेगा कि मैं क्या जबाब दू और फिर Asia Cup तीन महीने के बाद जब Asia Cup खटम हो जाएगा तो Asia Cup का schedule देगा तो नजम सेटी पहले PCV के जो लोग है उनसे पुछे कि उन्हें जबाब क्यों दिया ऐसे बेबुनियात आरोब लगाने से पहले कि जईसा ने अपनी मर्जी से Asia Cup का schedule देदी है क्योंकि जईसा का ego बहुत ही सब बड़ा है या जईसा बहुत ही अरोगेंट है और बहुत ही अपने आपको बड़ा समझता है तो यह सब पाकिस्तान की नौटंग की है और आखिरे में मैं यह कहूँकर इनजम सेथी जो रो रहे कि Asia Cup के लिए भारत पाकिस्तान क्यों नहीं आएगा इंगलेंट आया था उस्ट्रिया आया था उन्हें तो कुछ हुआ नहीं पाकिस्तान में बहुती जड़ा है क्योंकि भारत एक बहुती बड़ा टार्गेट है पाकिस्तान में इंगलेंट आया उस्ट्रिया इतना बड़ा टार्गेट नहीं है जितना भारत है तो भारत टीम अगर पाकिस्तान गई और उन्हें कुछ हो गया यार उन पर कोई हमला हुआ तो इसलिए भारते टीम पाकिस्तान नहीं जाना चाहती तो इसकी बहुत ही अच्छी वजह है और पाकिस्तान अगर इसे इंटरणेस्न मीडिया में ले जाना चाहते तो इसलिए गृजय कि बहुत सुक्राइब है और हमारी चैंगर सुच्क्राइब करना मत भूलेगा थेंकि वरी मुच झाल झाल